क्वेशन क्या कहता है Of the three numbers, the first is four times the second and three times the third. If the average of all three numbers is 95, what is the third number? क्या कह रहा है question में, ये three numbers है, पहला number 4 गुना है दूसरे से और 3 गुना है तीसरे से फर्दर आगे क्या कहता है कि इन तीनों number का जो average है वो 95 है तो third number हम से पूछ रहा होगा अगर हम मालने कि third number जो है उसकी value x है तो first number की value क्या होगी? वह हो जाएगी, first number is three times the third means 3x हो जाएगी, ठीक है, आगे second number की value अगर find out करनी है तो वह कितनी हो जाएगी? वह हो जाएगी 3x by 4 क्यों? क्योंकि पहला number जो है, चार गुला है, दूसरे numbers है, साथ में हमें क्या दे रखा है कि इन तीनों number के average जो है 95 है, अगर हम sum find out करें, x plus 3x plus 3x by 4, ये कितने के बराबर हो जाएगा? 95 into 3 के बराबर हो जाएगा, यहाँ पर क्यों? तो LCM आज आएगा 4, और यहाँ पर जो value आएगी सबसे पहली क्या जाएगी? 4x आएगी, फिर 12x आएगी, फिर 3 आएगी, 3x आएगी, ये बराबर कितना हो जाएगा? 95 into 3 है, यहाँ से x की value अगर find out करें, मतलब x उपर denominator में add कर दें, तो क्या हो जाएगा? 12 और 4, 16 और 3, 19x, 19x बराबर कितना हो जाएगा? 95 into 3 into 4, 19 से यह 95 cancel होगा, तो कितने time जाएगा? 5 time जाएगा? ठीक है? और 5 into 4, 20 into 6 into 3, 60 है जाएगा, x की value क्या आ रही है? 60 आ रही है, हमें क्या पूछ रहा है? 3rd number की value find out करके बताओ, 3rd number की value क्या है? x है, x हमने अभी निकाला, वो कितना है? 60, option to 60 is question का सही answer है